कि हमारे मुख्यमंत्री जी आज ये चाहते हैं कि हर्याना के अंदर बेटियां बचें बेटियां पड़ें और बेटियां सब कुछ आज जो है कि अज ये कांड मैं ये मनूगी कि पुलिस प्रसासन की वज़े से आज ये कांड हो गया ने तो तीन दिन तक अगर पुलिस को कह दिया गया हो कि ये लड़की उठाई गया है और पुलिस उसके बावजूत कोई काम ना करे तो इससे मड़ी कोई बात नहीं है आज आज हम लोग party के सबी लोग का ठाओ के आज SK के साथ में आये हैं और SM साब से ये बात करके जाना था हमने परंतु किसी कारन स्मेयर थ्मील चले गए और यह कtte की लिए पूरी party हमारी ये हारी है कि हमारी बेटियां जो की आज कितने तो खेलों के अंदर आधा मैडल लेकर आ हारी है प्रन्तु कहां आज हमारी बेटियां को लोक अठा के ले जाते हैं पुलिस वीरी थाकर का रहे से अज ही यह कांट है इस के लिए आधा को कि बहुत ही दुर्बाग्यपूर्ण है कि सिस्था जिलाती गांग गिंदला में एक बारा वर्ष की बच्ची एक अबोड वे मासूम बच्ची जिसको अभी पूरी समझ भी नहीं आई थी लेकिन कुछ दरिंदों ने उनके साथ बहुत वहश्याना काम करते हुए उसका अपहरन वा दरिंदगी हुई हत्या हुई इससे बड़ा और गंभीर कोई अपराद नहीं हो सकता है यह व्यक्ति के विरुद अपराद नहीं है यह मानवता के विरुद अपराद है पूरी की पूरी humanity के विरुद है पूरे समाज के विरुद है भारती जनतापारिटी इसे बहुत गंभीरता से रिती है हमारे सम्मानित जिला द्यक्ष खड़े हैं और जितने भी हमारे जिले के परमुख कारे करता है वो भी खड़े हैं, हम पिछले साड़े छे वर्ष में पहली बार यहाँ पर आए हैं, इनको संदेश देने के लिए, कि भारती जनता पार्टी के नजरिये में यह बहुत ही गंभीर विशह है, हमारी पुलिस प्रशासन से अपेक्षा है, कि वो इसमें निश्पक्ष जांच क हूँ, हम भारती जनता पार्टी का ऐसास मन्यवर पुलिस सदिक्षक महुदय को देने के लिए यहाँ पर आए हैं, कि भारती जनता पार्टी भले ही सरकार में है, सरकार अपना दाइत्वर धर्न में निबाएगी, लेकिन हमारा भी कर्तव्य बनता है, और हम उस कर्तव्य क की भी हुई है, मेरी भी हुई है, उनके संग्यान में भी लाया है, मुख्य मंत्री कारेल्य के संग्यान में भी यह सारा गंभीर विशय दिया गया है, और सरकार के द्वारा भी जो यहाँ पे उनके निर्देश होने चाहिए, बांचित और अपेक्षित निर्देश वो सार उसको ना तो बरदाश्ट किया जाएगा ना सेहन किया जाएगा और अगर किसी के पार्ट पे चूक हुई है यी मस्ट भी पर पेर टू पे दी कॉस्ट फाबिट उसको इसकी कीमत देनी पड़ेगी कि अगर्ट जिन्ता पार्टी के सीनियर कारे करता गंड निटा गंड सबी लोग जो गानिया थाना के निचे आउं जिन्दा के अंदर जो बच्ची का अपरण करके उससे दुश्करम करके जो इत्या की गई इसकी हम सब लोग जिन्दा करते हैं और आज S.P. साब को ये नोटिस में लाने के लिए सारी बारते जिन्ता पार्टी की लिडर्शिप यहां आई है ये दूसरी गटना है S.H.O. राणिया जो आज प्रेजन्ट में है इनी के काल में दो महिने पहले ऐसा ये एक गटना कालवाना गाओं के सारन परिवार के लड़के के साथ हुई थी उसकी भी अप्रण करके हत्या की गई और उस दोरान भी S.H.O. यही थे इतना लापरवा होना और उसके बाद ऐसी ही गटना दुबारा गटना और उसी में भी फिर लापरवाई करना यह मैं समझता हूँ ठीक नहीं है फुलीस परशाशन को मुस्ताइद होके ऐसी गटनाओं को रोक लगना चीए और जो ऐसे लोग कृत्ते कर रहे हैं उन्हें आती शिकर पगड़के और डंडित करना चीए अब नयाले में पेश करना चीए आज मानेजरी जी छोकडा जी अमारी महिला विकास निजम की पूरक चेर्मेन चीए मती रेनु शर्मा जी बावना शर्मा जी विमला सीवर जी जस्विंदर पालकवर पीटी जी सारी हमारी महिला लीटर्शिप भी आज हमारे साथ है और हम आज एस्पी साब से हमने बात भ लेकिन हमें दो बजे का टाइम दिया सारी लिडर्शिप आज आपके समूख खड़ी है अत्यांत गंबीर मसला अमरे जिले का है अगर ऐसी घटनाएं बार-बार होती रही तो मैं समझता हूं कि पुरिस परशाशन पर लोगों का पुरुसा उठ जाएगा अपनी जिम्वारी का सही निर्वान करें इसके तहरत हम इनको सजग करने आई हैं कि जिला के अंदर आप जिला कप्तान है पर मुख है और भारते जन्ता पार्टी का कप्तान होने के नाते जिला देक्श होने के नाते मेरा दाई पर फर्च बनता है हमारी सरकार है हम लोगों के अंदर बरुसा बिच्वास काइम करें और परशाशन भी अपनी जूटी फुस्तेदी से निभाएं क्यों क्यों कि ये उसी एसेचों के तहफ है सेम तुसेम दूसरी घटना तो क्या मैं आप से आपके सामने सवा रखता हूं क्या एक खाने का अधिकारी होने कि नाते हैं उसका फर्ज नहीं मनता था कि जिस दिन ये घटना हो विदिन टू-स्री डेज उसको ट्रैप करें ट्रेस करें आजकाल तो क्या चीज नहीं है मुबाहिल से ट्रेस हो सकता है आपके पास हर साइबर है टेक्नॉलोजी है सब चीज सरकार ने कानून बनाया है कि अगर ऐसी घटनाएं छोटी बच्चियों पर उटता है तो फांसी के सजागा प्रावदान है पकड़के नहले में रखें और उस परिवार को नय दिलाने का काम करें मैं आप लोगों के माध्यम से भी आम जनता के बीच में भी एक रोसा और व होनी गई बड़ी मजबूती से और बेबाग तरीके से हम आवाज उठाने काम करें